हेलो एवरीवन, आज मैं आपके सामने government medical college Ratlam M.P की स्टाफ नर्स की स्थायी भर्ती की जानकारी लाया हूँ। इसमें कुल 110 पद हैं, जिसमें मेल और फीमेल के लिए वैकेंसी निकली है। इसकी चयन प्रक्रिया, आयु सीमा, अंतिम तिथि और इसको जीएनएम, बीएससी नर्सिंग और फ्रेशर्स और एमएससी नर्सिंग भी अप्लाई कर पाएंगे। आगे बढ़ने से पहले आपसे निवेदन है, मेरे वीडियो अच्छा लगे तो उसे लाइक करें, साथ ही उसे शेयर करें, जिससे कि ये इन्फॉर्मेशन आगे सबको मिलती रहे। साथ ही मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, जिससे कि ये आपको नई जानकारियाँ आपको मिलती रहें। साथ ही बेल आइकन ज़रूर दबाएं, जिससे कि तुरंत का तुरंत आप जैसे ही मैं वीडियो अपलोड करूँ तो आपको वो जानकारी मिल जाए। जैसा कि आपके सामने मैंने Government Medical College Ratlam की ऑफिशियल वेबसाइट को ओपन कर लिया है। जैसा कि इसमें पर्टिकुलर पूरी पूरी वेबसाइट पूरी वेबसाइट में सारी चीज़ों की जानकारी Ratlam की और सारी चीज़ों की जानकारी दी हुई है, हॉस्पिटल की जानकारी, सारी चीज़ों की। मैं अब आपको दिखाता हूँ ये पर्टिकुलर रिक्रूटमेंट आप लोग डाउनलोड में जाके ओपन कर सकते हैं, जिसकी जिसका लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दूंगा। जैसा कि आपके सामने मैंने पर्टिकुलर वेब उसको डाउनलोड कर लिया है। इसमें जैसे विज्ञप्ति को सूचित किया गया है जो 23/10/2020 को निकाली गई है। ये पर्टिकुलर कार्यालय मुख्य कार्य कार्यपालन अधिकारी एवं अधिशांता के राज शासकीय शासी चिकित्सा महाविद्यालय Ratlam से आया है। जैसा कि इसमें बताया हुआ है कि ये शासकीय उसमें पर्टिकुलर स्टाफ नर्स हेतु ये पर्टिकुलर विज्ञप्ति निकाली गई है, जो 2018 के अंतर्गत महाविद्यालय चिकित्सा Ratlam Ratlam के लिए है, जो जिसकी लास्ट डेट 20/11/2020 रखी गई है। ये नर्सिंग स्कूल और महाविद्यालय उत्तीर्ण उम्मीदवारों के आवेदन पत्र पर्टिकुलर 20/11/2020 के लिए रखा गया है, जो particular G M G M C Ratlam dot O R G से आप डायरेक्ट इसे डाउनलोड कर पाएंगे। साथ ही आवेदन पत्र कर पाएंगे। जैसा कि इसमें बताया गया है, आवेदन पत्र खाली डाक और उस स्पीड पोस्ट के द्वारा ही एक्सेप्ट किया जाएगा। ये पोस्ट जो भेजा जाएगा डीन एवं CEO government medical college Ratlam, Gram Banjali, Sailana road, Ratlam, Madhya Pradesh four five seven double zero one कार्यालय में जमा कराया जा, जा, जाएगा, जो कि पर्टिकुलर स्पीड पोस्ट के माध्यम से ही करा जाएगा। आवेदन पत्र के लिफाफे पर स्पष्ट रूप से शासकीय पर्टिकुलर मेडिकल कॉलेज का नाम और पद पद जिस पद के लिए आपने आवेदन पत्र किया है स्टाफ नर्स, उसके उसका पर्टिकुलर जानकारी आपको देना अनिवार्य होगा। नाम, पता, आरक्षित अनारक्षित का भी पर्टिकुलर उसमें डिटेल ऊपर लिफाफे में देनी होगी। आगे बढ़ते हैं तो जैसे स्टाफ नर्स की पर्टिकुलर भर्ती की इसमें जानकारी दी हुई है। इसमें पर्टिकुलर बताया गया है कि पर्टिकुलर ये मध्य प्रदेश शासन चिकित्सा शिक्षा विभाग भोपाल के पत्र 803 सारज के भोपाल के दिनांक 20/9/2018 द्वारा ये पर्टिकुलर ये वैकेंसीज निकाली गई हैं, जिसमें टोटल इसमें अभी इसमें 90 वैकेंसी हैं, ऐसे 110 वैकेंसी हैं टोटल वैकेंसी Male Female मिला के। कुल पद संख्या स्वीकृत जो महिला स्टाफ के लिए रखी गई है, जिसमें अनारक जनरल जो पोस्ट है वो 25 है और भूतपूर्व सैनिक के लिए ये टोटल 27 वैकेंसी है। अनुसूचित जाति के लिए 8 और भूतपूर्व सैनिक के लिए 2, ऐसे 9 वैकेंसी है। इसी तरीके से देखा जाए अनुसूचित जनजाति के लिए 17 और 2 वैकेंसी भूतपूर्व सैनिक 19 वैकेंसी है। अन्य पिछड़े अन्य पिछड़े वर्ग के लिए 9 वैकेंसी, एक वैकेंसी सैनिक के लिए और टोटल ये 10 वैकेंसी है। आर्थिक रूप से कमज़ोर ये 6 वैकेंसी है और एक वैकेंसी भूतपूर्व सैनिक, टोटल 7 वैकेंसी है। टोटल इसमें जो है बहत्तर वैकेंसीज निकाली गई हैं। स्टाफ नर्स संविदा कर्मी हेतु 20 परसेंट आरक्षित जो नर्स रखा गया है, इसमें जो है आपका सात सात पर वैकेंसीज अनारक्षित जनरल के लिए है। टोटल एक महिला भूतपूर्व सैनिक के लिए टोटल 8 वैकेंसी है। 2 वैकेंसी अनुसूचित जाति, दो से चार वैकेंसी अनुसूचित जनजाति और अन्य पिछड़े वर्ग 3, एक आर्थिक रूप से कमज़ोर, टोटल आपकी 18 वैकेंसी निकाली गई हैं। इसी प्रकार कुल आपके पुरुष के लिए टोटल 8 वैकेंसी हैं, कुल 10 वैकेंसीज निकाली गई हैं। इसमें आपकी जनरल के लिए 4 वैकेंसी हैं, अनुसूचित जाति के लिए 1, अनुसूचित जनजाति के लिए 1, 2 और अन्य पिछड़े वर्ग के लिए 1। टोटल ये 8 प्लस यहाँ पर ये 2 वैकेंसीज संविदा कर्मियों के लिए निकाली गई है, जो जनरल के लिए एक और अनुसूचित जनजाति के लिए एक निकाली गई है। इसी प्रकार यहाँ पर ये नोटिफिकेशन में दिया हुआ है कि अभ्यर्थी आपका पर्टिकुलर साइंस से होना चाहिए, इंटरमीडिएट उसका बीएससी नर्सिंग और जीएनएम वाला ही फॉर्म फिल कर फॉर्म फिल कर पाएंगे। अब इसमें जीएनएम वाले भी फॉर्म आसानी से फिल कर पाएंगे। मध्य प्रदेश नर्सिंग काउंसिल से पंजीकृत होना चाहिए। साथ ही इसमें दिया हुआ स्टाफ नर्स के पद पर नियुक्ति हेतु निर्देश एवं शर्तें, इसमें जो पर्टिकुलर दिया हुआ है, इसमें इस, इस पर्टिकुलर जो शैक्षणिक पर्टिकुलर व्यवहारिक गुणवत्ता एवं शासन एवं स्वयं संस, संसाधनों एवं दृष्टि को देखते हुए स्वीकृति प्राप्त हुए स्टाफ नर्स, जो पर्टिकुलर सेलेक्टेड स्टाफ नर्स है, उन्हें तीन महीने के लिए आपको पर्टिकुलर प्रोविजनल पीरियड में रखा जाएगा, जिसको दस हज़ार टोटल वैकेंसी करी सैलरी दी जाएगी, प्रतिमाह दी जाएगी। तीन महीने तीन माह आपका पर्टिकुलर प्रोविजनल पीरियड की परीक्षा ली जाएगी। साथ ही उत्तीर्ण ना होने पर अभ्यर्थी को नियमित होने पर पर्टिकुलर उसको परमानेंट कर दिया जाएगा। जैसा कि इसमें बताया गया, स्टाफ नर्स निर्देश आपका शासन निर्देश अनुसार ही पर्टिकुलर मानदेय वेतन उसमें प्राप्त होगा, महंगाई भत्ता भी प्राप्त होगा, सारी चीज़ें होंगी। अनारक्षित और आरक्षित की पर्टिकुलर जानकारी इसमें दी हुई है। अनुसूचित और पर्टिकुलर आयु सीमा जो दी हुई है, आयु सीमा अनारक्षित वर्ग वर्ग हेतु 18 से 40 साल रखी गई है। अन्य जाति और अन्य सबके लिए जो दिया हुआ है वो 18 से 45 साल रखी गई है, जो कि 5 साल का पर्टिकुलर इसमें डिफरेंस बताया गया है। इसमें आपका आयु जो पर्टिकुलर एज देखी जाएगी, 1 जनवरी 2020 से इसको मान मान रखा गया है। सामान्य शर्तें जो हैं, उम्मीदवार मध्य प्रदेश का होना अनिवार्य है। साथ ही इसमें पर्टिकुलर आपका शासकीय आवश्यकता अनुसार पद, पद को बढ़ाया भी जा सकता है और घटाया भी जा सकता है। जैसा कि इसमें बताया गया, सभी मापदंडों को पूरा करना अनिवार्य होगा। जो भी मापदंड आपके पर्टिकुलर इसमें दिए हुए हैं वो पूरा होना चाहिए। प्रतिशत उसके पर्टिकुलर दस्तावेज पूरे होने चाहिए। उम्मीदवार पूर्ण रूप से स्वस्थ होना होना चाहिए, नहीं तो उसको पर्टिकुलर मेडिकल में अनफिट कर, कर। जैसा कि इसमें बताया गया, अनारक्षित के लिए हज़ार रुपये फीस रखी गई है और अनारक्षित और अन्य के लिए अठारह अरे आठ सौ रुपये फीस रखी गई है, जो कि ड्राफ्ट डिमांड ड्राफ्ट के बैंक ड्राफ्ट के, के माध्यम से ही करा जाएगा, जो मुख्य कार्यालय कार्यपाल अधिकारी एवं अधिशंता शास, शासकीय शासकीय चिकित्सालय महाविद्यालय Ratlam के नाम से देय होगा।
जैसा कि यहाँ पर आपका सिलेक्शन प्रोसेस बताया गया, चयन चयन प्रक्रिया बताई गई है स्टाफ नर्स के लिए। इसमें जैसे high school high higher secondary twelfth pass है तो ट्वेल्थ पास की पर परसेंटेज के हिसाब से 0.2 परसेंट है। जैसे 100 परसेंट का इसका पर्टिकुलर 20 मार्क्स दिया हुआ है। अगर 50 परसेंट आपका मार्क्स हैं तो वो 10 मार्क्स हो गया। अगर वो 75 परसेंट है तो 15 15 मार्क्स हो जाएगा। इसी प्रकार से इसको टोटल करके आप इसको आप कैलकुलेट भी कर सकते हैं। G N M B S C के परसेंटेज के हिसाब से ज़ीरो पॉइंट फाइव परसेंटेज पर रखी गई है। हंड्रेड मार्क्स हैं तो फिफ्टी फिफ्टी मार्क्स इसमें हैं। इसमें बीएससी नर्सिंग और जीएनएम के लिए भी दिया हुआ है। बीएससी नर्सिंग के 25 मार्क्स और जीएनएम के 20 मार्क्स करे जाएंगे। डायरेक्ट है, एमएससी नर्सिंग कर रखा है आपने तो पाँच मार्क्स टोटल इसमें 100 मार्क्स का कैलकुलेशन सिलेक्शन के लिए किया जाएगा। इसका लिस्ट पर्टिकुलर इस ये वेबसाइट पे रिलीज़ किया जाएगा। आवेदन पत्र का प्रारूप जैसे दिया हुआ है, इसमें सब अभिव्यक्त आवेदन पद का नाम, बैंक ड्राफ्ट की पर्टिकुलर जानकारी, आवेदन आवेदक का पूरा नाम, इसी तरीके से पर्टिकुलर पूरी जानकारी, वर्ग और सारी चीज़ों को देना है, वैवाहिक स्टेटस देना है, शैक्षिक पूरी डिटेल्स देनी है, क्या क्या पर्टिकुलर आपको चीज़ों की अवेलेबिलिटी उसमें है। इसी प्रकार से जी, जीवित बच्चों की जानकारी और सब चीज़ों की जानकारी इसमें जानकारी पूरी देनी है, जो कि आपकी पर्टिकुलर अन्य विशेष योग्यता जो भी है उसको पर्टिकुलर करके शैक्षिक पूर्ण रूप से सबसे पहला चीज़ डॉक्यूमेंट्स पूरे पूरे भर के और सारी चीज़ें सेल्फ अटेस्ट करके इसमें भेजना अनिवार्य है। उसको पर्टिकुलर फिल करके भेजें। आपको मेरा वीडियो वीडियो कैसा लगा उसे मेरे वीडियो को ज़रूर लाइक करें, साथ ही शेयर करें, साथ ही मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, जिससे कि मैं आपको अधिक से अधिक जानकारियाँ देता रहूँ। धन्यवाद।